नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। दोस्तों 21 दिसंबर को पौष कृष्ण पक्ष तिथि दशमी और शनिवार का दिन है। दशमी तिथि शाम पाँच बजकर सोलह मिनट तक रहने वाली है। साथ ही चित्रा नक्षत्र रात सात बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। अगर हम 21 दिसंबर यानी कि शनिवार के दिन की शुभ मुहूर्त की बात करें तो दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहने वाला है। और वही अशुभ मुहूर्त यानी कि राहु काल की बात करें तो सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक रहने वाला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको 21 दिसंबर की कुंभ राशिफल बताने वाले हैं। इस दिन कुंभ राशि के जीवन में संकट आ सकते हैं। वे संकट किस तरह से रहने वाली हैं, किस तरह के जीवन में फायदा होने वाला है, धन और व्यवसाय के मामले आपके लिए कैसे रहने वाले हैं, लव लाइफ आपकी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा और आखिरी में बोनस पॉइंट, इन सभी पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें। और सबसे पहले इस वीडियो को अभी लाइक करें और हमारे चैनल Trending Rashifal को ज़रूर सब्सक्राइब करके बाजू वाले घंटे बटन को दबाकर ऑल को सिलेक्ट करें ताकि हर रोज़ राशिफल रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किस तरह के संकट आपके जीवन में आ सकते हैं। आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठीक करने की कोशिश की, लेकिन ये वक्त है अपने गुरु की सलाह लेने का, जो आपके करीब हो और आपकी परवाह करता हो। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उनकी सलाह का उपयोग करने में जरा भी ना हिचके। आपका दिन ठीक-ठाक रहने वाला है। किसी भी काम में जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। धैर्य और संयम से काम लेना चाहिए। ध्यान रखें कि सिर्फ बात करते रहने से कुछ नहीं होगा। अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए पूरी तरह से प्रयास करें। आपको अपने गुरु की सलाह अपने लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खत्म करने के लिए लेनी चाहिए। आपको अपने समूह से समर्थन मिल सकता है अगर आप आगे बढ़कर उनके सामने अपने विचार अभिव्यक्त करें। आप सब खुद ही सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन अपने काम को अपने साथियों में भी बांट दें। गायत्री का मंत्र जप करें, जीवन में आ रहे सभी संकट आपके कम होंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं किस तरह के फायदे आपको हो सकते हैं।
आपका दिन दूसरों की सेवा सत्कार में बीत सकता है। आज लोग आपसे काफी प्रभावित होंगे। आपके घर में सुख शांति और आनंद का माहौल बना रहेगा। आपका शारीरिक एवं मानसिक आरोग्य अच्छा रहेगा। धन जरूरी वस्तुओं पर ही खर्च होगा। प्रतिस्पर्धियों तथा शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। आज का दिन में आपका मन मित्रों व स्नेही जनों के साथ खानपान, सैर सपाटे एवं प्रेम संबंधों की वजह से प्रफुल्लित रहेगा। यात्रा पर्यटन के योग है। आज मनोरंजन साधनों एवं वस्त्रालंकारों की खरीदी का योग है। आज भागदौड़ की अधिकता थोड़ी ज्यादा हो सकती है। मित्रों से मेलजोल बढ़ सकता है। संतान आपकी बातों से प्रभावित हो सकते हैं। किसी उच्च अधिकारी से आपका संपर्क हो सकता है। आप पर अच्छा उच्च अधिकारीगण की कृपा दृष्टि होगी और आपके वर्चस्व में वृद्धि होगी। पदोन्नति की पूरी संभावना है। माता पिताजी का आशीर्वाद ले, सभी कामों में फायदा ही फायदा होगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं धन और व्यवसाय के मामले आपके लिए कैसे रहेंगे। सरकार और संबंधित एजेंसियां आपकी प्रति प्रबंधकीय क्षमता और नेतृत्व से प्रभावित हैं और जल्द ही आपको कोई अच्छा ऑफर भी मिल सकता है। धन संबंधित पेशे वाले लोग आज काम करते समय सतर्क रहें। याद रखें, इस दुनिया का हर व्यक्ति आपको मदद नहीं करेगा, इसलिए अपना ध्यान स्वयं रखें। आप चाहे या ना चाहे, लेकिन आज आप सबके आकर्षण का केंद्र बनेंगे। कड़ी मेहनत के बाद अब समय है कुछ देर सांस लेने और मजा करने का। ग्राहकों की सेवा करके आप अपने बारे में अधिक जान पाएंगे। करियर में बदलाव आपके लिए नए अवसर लेकर आएगा, क्योंकि आज अच्छा भाग्य आपके साथ है। कानूनी मामलों से अभी दूरी बनाए रखना ही आपके लिए फायदेमंद है। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए यात्रा भी करनी पड़ेगी। दिमाग का प्रयोग करें और अपने आत्मविश्वास को कम न होने दें। आप कुछ रचनात्मक करना चाहते हैं। अपने साथी के साथ रोमांटिक डिनर भी आपने आपके कार्ड में दिख रहा है। आपकी भावनाएं आपकी आर्थिक समस्याओं को कम कर सकती हैं, क्योंकि आज आप बेहद उत्साहित हैं। काम से पहले गहनता से विचार करें, लेकिन जब बात काम करने की आती है तो सोचना समझकर सोच समझकर ही हर कार्य को करें।
किसी भी मंदिर जाकर भगवान के दर्शन लें, धन के मामले में खूब फायदा होगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। पिता या पिता तुल्य कोई व्यक्ति आप, आपकी प्रेरणा का स्रोत है, जिनके साथ आप सिद्धांत और गूढ़ रहस्य पर चर्चा होने की संभावना है। रिश्तों में गलतफहमी की जगह न दें और प्यार का इजहार करते रहें। इससे आपकी चाहत आसमान को छुएगी। घर पर आए संकट को दूर करने में व्यस्त रहेंगे। लीजिए, आ गया है एक आवेशपूर्ण दिन केवल आपके लिए। अपनी नई चाहत का इजहार करने के लिए दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। बस इसका तरीका कुछ अलग और नया होना चाहिए। आज आप अपने खास दोस्त को डेट पर ले जा सकते हैं। आप अपनी सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करके अकेले रहने के मूड में हैं। अगर किसी को दिल से चाहते हैं तो आगे बढ़कर अपने प्रेम का इजहार करें, उन्हें उपहार दें या सिर्फ एक गुलाब का फूल, वो आपसे प्रभावित होंगे। बच्चों के लिए समय संकट भरा है, ध्यान रखें। आज आपका सारा काम अच्छे से बनेगा और अब समय आ गया है पार्टी का। इन पलों का सौंदर्य आपको दूसरों की सेवा करने या खुद को पहचानने के लिए प्रेरित करेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। पापग्रही प्रभाव आपको तन मन की पीड़ाओं को देने वाला है। अंत किसी बड़े निर्णय व अपने नित्य के खानपान को बड़े ही सलीके से लेने की जरूरत रहेगी, अन्यथा सेहत में पीड़ाएं बढ़ सकती हैं। इस राशि में राहु का पाप जनित संबंध कई बार आपके सेहत में पीड़ाकारी भी रहेगा, जिससे आपके मन में भ्रांति व संदेह की स्थिति रहेगी। गरीबों में फल बांटे, स्वास्थ्य में सुधार आएगा। तो दोस्तों, आखिरी में बात करते हैं बोनस पॉइंट के बारे में, जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। माता लक्ष्मी जी की कृपा से पारिवारिक रिश्ते में मजबूती आएगी। आपको अपनी थोड़ी मेहनत से अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है। नए कारोबार के लिए यह समय उत्तम रहेगा। आपको अपने कामकाज के बेहतर परिणाम हासिल होंगे। कुछ नए लोग आपसे जुड़ सकते हैं। आपके कामकाज की तारीफ होगी। आपके द्वारा बनाए गए संपर्कों से ज़्यादा फायदा होगा।
तो दोस्तों, इस तरह से 21 दिसंबर के दिन कुंभ राशि के जीवन में बड़े संकट आ सकते हैं। वो संकट किस तरह से रहेंगे वे हमने आज के इस वीडियो में बताया है। उस अगर उन बातों का आप विशेष ध्यान रखेंगे तो हर एक संकट का आप आसानी से सामना कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, जय।